उत्तर प्रदेश के हर दोई में समाजवादी पार्टी के कारेकरताओं द्वारा कृषी कानूनों के विरोध में ट्रेक्टर रैली निकाली गई आपको बता दे कि ये रैली पूर्व मुख्य मंत्री अखिलेश यादव के आवान पर निकाली गई इस जोरान कृषी कानूनों को काला कानून बताया गया कारेकरताओं ने कहा कि सरकार को ये कृषी कानून तुरंद प्रभाव से रद्द करना चाहिए यही यात्रा गोपालपुर, कचलिया, बैजूपुर, खनीगवा, खुर्द, दर्यापुर, बलभद्र, मुडरु, खेड़ा, आदिस्थानों पर निकाली गई इस मौके पर सरताज खान ने कहा कि समाजवादी पार्टी की सरकार ही किसानों, नोजवानों और मजदूरों की सच्ची हितैशी पार्टी है भाजबा ने किसानों, मजदूरों और बेरोजगारों को पूरी तरह से छला है इस मौके पर एहमद खान, रवीष यादव, जितेंद्र सिंग, ओम प्रकाश लोधी, मुकेश, मयंक यादव, हरी शंकर यादव, नवल सिंग आदी मोजूद रहे हर दोई से समाचार एक्सप्रस की रिपोर्ट बलकि किसानों का नुक्सान हो रहा है, किसानों की आर्थिक इस्तिदी बहुत खराब होती जा रहे हैं, उनके बीच में जो MSP रेट है, वो भी उनको सही नहीं मिलना है, जो बिचौलिये लोग हैं, उसको डील करने का काम कर रहे हैं इसलिए समाचादी पार्टी, हम लोग, सभी लोग, इस भारती जनता पार्टी, सरकार का, इसकी नीतियों का, इसकी दोरा किये जारे कारों का पुर्जोर बिरोध करते हैं, जै हिंग, जै समाचादी जै गलेश, जै समाचादी पार्टी ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक करें हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल J.B.D. Banquets Enterprise